हेलो दोस्तों, मैं हूं रजत, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस न्यू वीडियो में। बात कर रहे हैं सीरियल गुम है किसी के प्यार में के अपकमिंग एपिसोड के बारे में, क्योंकि अपकमिंग एपिसोड जो है आपको एंटरटेन करने में बखूबी कामयाब होगा, ऐसा मेरा यकीन है। क्योंकि यहाँ पर एपिसोड में कई सारी ऐसी चीजें आने वाले एपिसोड में मौजूद है जो कि काफी कमाल की है और हम लोगों को अक्सर ऐसे सीन जो है काफी पसंद आते हैं और अक्सर ऐसे सीन ऐसे स्टोरी लाइन से होकर जब कहानी गुजरती है तो टीआरपी भी काफी बेहतर सीरियल को मिलने लग जाती है। अब देखिए यहाँ आज के एपिसोड में सीरियल के मेकर्स ने जो है सभी और Ishan के मोमेंट्स दिखाना जो है हमें शुरू कर दिए हैं और आने वाले एपिसोड में जब उनके रूम का हाल देखने वाले हैं बाकी सब लोग जो हैं, तो यहां पर सभी लोग काफी हैरान होने वाले हैं और सोचेंगे कि आखिरकार भैया मसला क्या है और आखिरकार ये सब क्या हुआ है और रीवा का क्या रिएक्शन होगा, अक्का साहेब का क्या रिएक्शन होगा। ये तो देखो मैं आपको एक्सप्रेशन तो नहीं बता पाऊंगा, पर आप खुद ही इमेजिन कर सकते हैं कि रिएक्शन होगा तो क्या कमाल का होगा। अब देखो आने वाले एपिसोड के अंदर है ना, आप लोगों का सवाल आ रहा था कि क्या यहां पर निशी कांड का जो बड़ा वाला कांड है वो सामने आने वाला है, because अक्सर सीरियल के मेकर्स को जब स्टोरी लाइन को रफा दफा करना होता है तो उसका जिक्र ही करना बंद कर देते हैं, पर यहां पर उन्होंने पुलिस का जिक्र किया और पुलिस सीरियल की स्टोरी लाइन में देखने को मिली, तो क्या ये स्टोरी लाइन आगे बढ़ेगी? तो दोस्तों आप सभी को बता दूं कि निशी कांड के जो कांड है वो सामने तो नहीं आने वाले हैं फिलहाल तो, क्योंकि यहां पर अगर ऐसा होता है तो हम सभी को पता है कि यहां पर Ishan का क्या रिएक्शन होगा और Ishan किस तरीके से जो है गुनहगार को सजा देता है, चाहे वो अपना हो चाहे पराया हो। फर्ज के कारण तो यहां पर जो Ishan है वो इतना कुछ करते आया और सभी का साथ अभी तक दे रहा है और आगे भी देने वाला है। ऐसे में यहां पर ये तो आप भूल जाइए कि निशिकांत को जो है यहाँ पर बड़ी सजा मिलने वाली है या फिर उसका सच सामने आ जाएगा। अगर सच सामने आएगा भी तो वो अधूरा आएगा और बाकी क्रेडिट तो वैसे भी जो है पूरी तरीके से बेचारे समृद्ध पर ही लग गया है, जबकि इस बार तो उसने कुछ किया भी नहीं है लेकिन वो अभी भी फरार है, तो उसका रिटर्न होना भी जो है सीरियल के अंदर बहुत नॉर्मल सी बात है, चाहे आज हो चाहे दो तीन महीने बाद हो, सीरियल के मेकर समृद्ध को भी रिटर्न कराएंगे ही कराएंगे। Because of first season ही याद कर लो यार, जब तक जगताप सुधर नहीं गया था ना, कितनी बार आकर विराट से मार खाकर कितनी बार वो वापस गया था और लास्ट में जाकर उसे सुधार दिया था। और यहां पर वेल जगताप और समृद्ध का कंपैरिजन मैं बिल्कुल नहीं करूंगा यहां पर, because समृद्ध का जो किरदार निभा रहे हैं एक्टर बड़े कमाल के हैं, अच्छी एक्टिंग कर रहे हैं, पर यहां पर सिद्धार्थ बोटके की बात आती है जिन्होंने किरदार निभाया था जगताप का, तो एक नेक्स्ट लेवल एक्टिंग होती है ना, वो देखने को हमें मिल जाती है। Because यार फर्क पड़ता है एक्सपीरियंस का भी और, और कैरेक्टर का भी। तो जगताप का जो कैरेक्टर था और जो एक्टर थे वो वाकई में नेक्स्ट लेवल थे और नेगेटिव होने के बाद भी जो है उनकी पॉपुलैरिटी सीरियल के अंदर बहुत कमाल की थी, लोग उनको बहुत पसंद करते थे। और मैं तो सेकंड सीजन में भी उनका वेट कर रहा था काफी लंबे टाइम तक, because सबका कुछ ना कुछ दिखा दिया था। पर जगताप के किरदार का क्या हुआ जो कि सभी को बेटे समान मानते थे, इस सीरियल के मेकर्स ने बताया ही नहीं। अब यहां पर खैर सीरियल के मेकर्स की नजरों में रिश्तों की कोई उम्मीद ही नहीं है, कोई वैल्यू ही नहीं है, तो हम लोग भी भला क्यों फर्स्ट सीजन पर रहें, क्योंकि सीरियल के मेकर्स तो सारे रिश्ते नाते भवानी काकूर पूरे परिवार को मार कर जो है खत्म कर चुके हैं रिलेशन फर्स्ट सीजन से पूरा का पूरा। अब देखो यहाँ आने वाले एपिसोड में सभी जो है कॉलेज जाते हुए नजर आएगी, तो कॉलेज का भी एक कमाल का सीन आपको देखने को मिलने वाला है। ये इस टाइप का नहीं है जैसा प्रीकैप में देख रहे हैं, थोड़ा सा अलग होने वाला है सीन। हालांकि कॉन्सेप्ट वही है कि बच्चे चिढ़ाने वाले हैं सभी को, और दुर्वा भी इसमें कुछ चाल और साजिशें करते हुए नजर आएगी, जिसका रिजल्ट होने वाला है गर्मा गर्म मसालेदार थप्पड़। और यहाँ पर थप्पड़ खाने की गूंज जो है भोसले परिवार तक पहुंचने वाली है। अक्का साहब कहने वाली कि ये लड़की अगली बार कॉलेज नहीं जाने वाली है, तो देखती हूं मैं कैसे जाएगी। और सभी कहने वाली है कि भले ही आप लोग जो है मुझे कुछ ना मानो और मैं भी आप लोगों को कुछ नहीं मानती हूं, पर आप लोग मेरे सपने के बीच में नहीं आ सकते हैं, और यह हक मैंने किसी को नहीं दिया है यहां पर, किसी को मतलब किसी को भी नहीं। और यहां पर Ishan जो है वो साइलेंट मोड में नजर आएगा पूरी तरीके से, और अक्का साहेब को लगेगा कि सभी मेरे से इतनी ऊंची आवाज में बात कर रही है, इतना कुछ मुझे कह रही है, पक्का अब तो Ishan सभी को डांटेगा ही डांटेगा। लेकिन यहां पर अक्का साहेब को जो है छोटा सा और हार्ट अटैक यहाँ पर आने वाला है, क्योंकि Ishan जो है वो किसी भी तरीके से जो है सभी को गलत नहीं ठहराएगा, इवन वो सभी का सपोर्ट करते हुए ही यहाँ पर नजर आएगा। अब देखो यार यहाँ पर अक्का साहेब को पूरी उम्मीदें हैं कि अगर सभी मेरे अगेंस्ट जाएगी या फिर मुझसे ऊंची आवाज में बात करेगी तो Ishan का रिएक्शन जो है वो काफी गंभीर होने वाला है और वो सभी को बहुत कुछ सुना देगा। लेकिन Ishan जो है वो सभी का ही साथ देने वाला और कहेगा कि दुर्वा पहले भी बदतमीजी कर चुकी है, वो बदतमीज है और आज भी उसने पक्का कुछ ना कुछ किया होगा, तभी तो सभी ने उसके ऊपर हाथ उठाया। और कॉलेज में इस दुर्वा की गैंग जो है वो काफी ज्यादा पहले से ही जो है कुछ कर चुकी है और मुझे पूरा यकीन है कि आज भी इन्हीं की ही गलती होगी। यहां पर अक्का साहेब को स्टेटमेंट मिलने वाला है कि लड़का हाथ से निकल चुका है और यहां पर सभी के ऊपर लगाम लगाने के लिए जो है अक्का साहेब एक नए रास्ते को पकड़ते हुए नजर आएगी, because उनको because उनको समझ में आ गया यार यहां पर ये नॉर्मल वाली छोटी छोटी चिंदी वाली चाल और साजिशें कर कर है ना उनका कुछ नहीं होने वाला है। Because जब सामने अश्मिता और शिखा नहीं, ये कड़क बहू सभी है जो कि यहां पर अभी तो पूरी तरीके से बहू का अधिकार भी नहीं मांग रही है, बहू अपने आप को मान भी नहीं रही है, उसके बाद भी इतना इंपैक्ट है उसका, मान लो कि सभी बहू मर गई पूरी तरीके से, तब तो अक्का साहेब को बाहर का रास्ता दिखाने में सभी को ज्यादा दिन लगेंगे नहीं। और ये उनका थॉट प्रोसेस है और ये बहुत कमाल का हमारे लिए भी है, because मैं तो चाहता हूं कि सभी अपने आप को बहू मान जाए घर की। अगर सीरियल के मेकर्स कभी कभी इत्तेफाक को फॉलो कर रहे हैं, नहीं भी कर रहे हैं, तो इस सीन एक ना एक दिन तो आएगा सीरियल के अंदर जब सभी जो है अपना हक मांगने वाली कि मैं घर की बहू हूं और मेरा कुछ हक है, और जब वो हक मांगेगी ना भाई, वो मोमेंट होने वाला है सीरियल का एपिक मोमेंट। वेल उसमें कितना वक्त लगेगा मेकर्स के ऊपर डिपेंड करता है, एक महीना, दो महीना, एक साल, दो साल, कितने भी सीरियल के मेकर्स खींचने में तो सीरियल को एक्सपर्ट है। और जब कहानी घर परिवार की पहुंच जाती है ना तो एक एक सप्ताह कब लड़ाई में निकल जाता है वो देखना बहुत कमाल का होता है। और इस बार बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट ये निकल कर आता है सीरियल के अंदर। और मेरे मन में ये सवाल था कि देखो फर्स्ट सीजन जो था ना वो उसमें लड़ाई झगड़े जो थे ना वो बहुत ही मतलब ट्विस्ट होते थे उसमें और बहुत कमाल के लड़ाई झगड़े होते थे। सप्ताह सप्ताह भर चौहान निवास के हॉल में निकल जाते थे, पर टीआरपी स्टैंड करती थी सेकंड पोजीशन पर, कई बार फर्स्ट पोजीशन पर। और ये बहुत कमाल का कॉन्सेप्ट था सीरियल के मेकर्स का कि यार लड़ाई झगड़ों के बाद सीरियल के मेकर्स जो है ऐसी लड़ाई झगड़े दिखा रहे हैं कि लोगों को मजा आ रहा है देखने में और टीआरपी मिल रही है। अब सेकंड सीजन में सीरियल के मेकर्स इसको उतना ही इफेक्टिव रख पाते हैं या फिर नहीं, ये देखना बहुत जरूरी है, बिकॉज मुझे चटपटी लड़ाई देखना काफी पसंद है सीरियल गुम है किसी के प्यार में, खासकर जब सभी जैसा कड़क अंदाज सीरियल की स्टोरी लाइन के अंदर और दुर्वा जैसे कुछ बेवकूफ लोग। कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर बताइए, आपकी क्या ओपिनियन है, और कोई भी सवाल शेयर कर सकते हैं, instagram पर सपोर्ट कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में यूजर नेम नजर आ रहा है। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ऑल न्यू एपिसोड की अपडेट के लिए। मैं मिलूंगा आप सभी लोगों से अगले वीडियो में, जब तक के लिए थैंक यू दोस्तों।